Hello friends, welcome to brand new series which is email marketing series हम समझेंगे कि email marketing कैसे काम करता है हम उसको क्यों use करते हैं ठीक है उसके pronouns and cons क्यों से हम tool use करते हैं उसके बाद हम समझेंगे मतलब content कैसे लखते है एक email का को हो template use करते हैं किस तरह से करते हैं Each everything हम इस पूरे series में समझेंगे OK So, let's begin सबसे पहले हम देखते हैं इसके content email marketing के क्या contents है पहला आता है what is email marketing, second है why we use email marketing, third है how email marketing work, fourth है email marketing pros and cons, fifth है how to write the best email marketing content, sixth है list of the best email marketing template and the seventh है वो है list of the best email marketing tool free and paid, so let's get started, okay पहला पात, what is email marketing, okay email marketing is one of the process of the market your business via email marketing because you can act of sending a commercial message to a group of people using email, right, जो एक email marketing का जो पार्ट है वो एक process होता है अपने business को market में present करना via email, वो होता कैसे है, आप जो भी आप message mail करते हैं, जिसको भी आप mail करते हैं, चाहिए वो B2B वाला पार्ट हो, चाहिए B2C वाला पार्ट हो, तो अगर आप mail करते हैं, उसको किसी people को करते हैं, या किसी group में काम आप mail करते हैं, वो commercialized message के form में create होता है, okay, आप उसको commercial message send करत अगर आपके पास email है तो ही आप उसको email भेज सकते हैं otherwise नहीं सिंपल यह आपको एक image हो रही होगी यह let's suppose हम एक्जामबर सरूर समझते हैं कि यह एक source है उसके बाद यह एक flow है and now यह है एक destination ठीक है मतलब हम यह जो source part है हमने यहां से mail भेजा destination को okay चाहे वो mail B2B हो या B2C हो right कुछ भी हो सकता है हम कुछ ऐसे example देखते हैं कि email कैसे दिखता है कहां होता है कि इस साइट में कैसे दिखता है okay तो यह एक site है ठीक है इसमें आप जो site है यह पूरी service प्रवाइड करती है okay जैसे आपको यहां देखता है आप अपने यहां email डालेंगे okay let's suppose मैं डालता हूँ xyz at the rate gmail.com right अभी अगर यहां पर आप सब्स्राइब करेंगे तो आपका जो mail है वो यह service company जो है इसके CRM में safe हो जाएगा future में अगर यह company कोई service या कोई product या खुझ भी offer लाती है तो आपको email के थ्रूव आपको notification इसका आ जाएगा right वैसे हम एक और example देखते हैं यह e-commerce site है जिसमें आपको custom printed t-shirt men, women, kids इन सबके मिलेंगे तो यहां पर सबसे निचे आप देखिए यहां पर email address का form अगर मैं यहां पर भी mail ID लिखता हूँ okay xyz at the rate gmail.com तो जैसे आप सबस्वाइब करेंगे तो पहला है के email जाएगा आपके email ID पर इसमें कि आप उसको verify करेंगे verify जैसे ही होगा उसके बाद यह email ID है यह इस e-commerce company के site के CRM में save हो जाएगा verify क्यों होगा पहले चीज़ वेरिफाइब होगा इसलिए कि जो email है वो आपका genuine है यह चेक आउट करनेक्ट है तो जब यह email आप सेव हो जाएगा इस e-commerce site के CRM में तो जब यह company कोई नया product या कोई offer लाती है तो आपको email के थूँ आपको वो चीज़े पता चलेंगी ठीक है मान के चलते हैं कि आपकी email में कुछ यह offer आ गया यह कोई code आ गया कि आप इतना coupon code डाली है और यहां सी जो भी आप purchase करेंगे उसका कुछ percentage आपको discount मिलेगा वैसे हम example के समझते हैं कि मान के चलते हैं कि आप के पास thousand लोगों का email ID है अब इस email ID को आपने जो भी प्रोड़क्ट होगा या कोई service होगा आप thousand लोगों को email करेंगे मां चलते हैं कि आपका जो product या को service है उसका price around 100 रुपीज होगा अगर आपके thousand email में अगर 500 लोगों ने आपके product या आपके service को use किया तो आप imagine करिए कि 500 into 100 ठीक है कितना हुआ इसमें आपको कोई ads आने की को जरूत नहीं पड़ी आपको कोई Facebook में कोई market या Google कोई add कुछ भी करने जोतने पड़ी आपने टूल यूज किया चाहिए फ्री हो या पेड़ हो डिपेंड करता है आपके mindset पर अगर अपना free यूज किया है और आपने भेज दिया 500 लोगों ने यूज किया आपके यूज को तो आपको किते यूज में बिना एक पैसा खर्च करें और और यह आज नहीं होगा एक बार नहीं है यह जबतक आप इमेल बशते जाएंगे जब तक आप्कोई नेया प्रोडेसर्विस लाते जाएंगे तब तक वैसे ही वो चीज़े continue करते रहेंगे और यह number of time repeat होगा ठीक है forever तक लिए repeat हो सकता है तो यह power होती है email marketing की So I hope आपको email marketing का जो पहला part है what is email marketing आपको समझ में आया होगा Next part में हम पढ़ेंगे why we use email marketing Thank you guys